हेलो स्टूडेंट्स, फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे क्लास Class Of Pawan में। तो ये है environmental studies यानी कि पर्यावरण पर bilaspur university वाले स्टूडेंट के लिए। तो यहाँ पे देखिए आपका पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसी पांच पर टिप्पणी दीजिए। तो ये यहाँ पे देखिए हमने पांच पर टिप्पणी लिखा हुआ है और ये यूनिट से पहले का क्वेश्चन है, ठीक है। यूनिट से पहले एक अलग सा क्वेश्चन दिया गया है जिसमें पांच टिप्पणी आपको लिखना है और उसके बाद फिर यूनिट के क्वेश्चन और है, यानी कि बहुत सारा क्वेश्चन है इसमें। तो इस, इस पर बहुत सारे कमेंट आ रहे थे तो वीडियो बनाने में भी बहुत टाइम लग गया। तो इसे जितना हो सके अपने दोस्तों तक share kiJiyega. तो देखिए पहला है आपका बाढ़, ठीक है ना। बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में विनाश, क्या क्या इससे परेशानियां होती है, इन सब के बारे में बताया गया है। बांध, बांध से क्या लाभ होता है, है ना, जल की आपूर्ति होती है, विद्युत ऊर्जा का भी उत्पादन हो सकता है उसमें, खेती वगैरह के लिए भी ये ज़्यादातर होता है, तो ये इसको नोट कर लीजिएगा पूरा। फिर इसके बाद है स्थानिक प्रजातियाँ, ठीक है, स्थानिक प्रजातियाँ के बारे में यहाँ पे देखिए पेड़ पौधे जीव जंतुओं की स्थानिक प्रजातियाँ हैं उसके बारे में बताया गया है। फिर इसके बाद है ठोस कचरा प्रबंधन, ठीक है, ठोस कचरा प्रबंधन किस तरीके से हमको करना है इसके बारे में है। फिर है लास्ट पांचवा, जलवायु परिवर्तन किस प्रकार होता है इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। फिर है आपका यूनिट नंबर फर्स्ट स्टार्ट होता है, ऊर्जा संसाधन क्या है, ऊर्जा संसाधन पर एक लेख लिखिए। तो ऊर्जा संसाधन है ना, मुख्य रूप से तीन चीज़ों पर यह आधारित होता है, कोयला, खनिज तेल अथवा पेट्रोलियम और जल विद्युत, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कोयले पर इसके प्रकार और किस तरीके से यहाँ पे इसका खनन किया जाता है इसके बारे में बताया गया है। फिर खनिज तेल अथवा पेट्रोलियम है ना, कितना मात्रा में ये हमारे देश में है और कहाँ कहाँ पे ज़्यादातर मात्रा में खेत खनिज तेल प्राप्त किया जाता है इसके बारे में है। फिर जल विद्युत ऊर्जा के बारे में है। फिर किन किन स्थानों पर जल विद्युत ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है उसका है, ठीक है, बता दिया गया है उसको। फिर इसके बाद है पारिस्थितिक तंत्र का विस्तृत वर्णन, ठीक है। तो ये पारिस्थितिक तंत्र का शब्द कहाँ से आया है, ये क्या होता है, इस पर मैंने पूरा यहाँ पे बता दिया है। और कितने प्रकार के उदाहरण हैं पारिस्थितिक तंत्र के देख लीजिए। यहाँ पे जलीय पारिस्थितिक तंत्र, पर्वतीय पारिस्थितिक तंत्र, मरुस्थलीय पारिस्थितिक तंत्र, स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र, समुद्री पारिस्थितिक तंत्र, कृषि, नगरीय, तटीय, नदी तटीय और मानव पारितंत्र, ठीक है ना। पारितंत्र या पारिस्थितिक तंत्र दोनों एक ही है। फिर इसके बाद है पारिस्थितिक तंत्र विषय और इसके बाद है पारिस्थितिक तंत्र सेवाएं और उसका कानूनी आधार अधिकार भी है, पारिस्थितिक तंत्र कानूनी अधिकार भी बनाया गया है, ठीक है। इसके बाद है आपका यूनिट थ्री का अगला क्वेश्चन।
वायु प्रदूषण क्या है, वायु प्रदूषण के कारण, तो आप पर्यावरण प्रदूषण के बारे में भी थोड़ा बता दीजिएगा। फिर उसके बाद वायु प्रदूषण, वायु प्रदूषण के कारण पूरा यहाँ पे दिया हुआ है। और इसके बाद है देखिए वायु प्रदूषण का रोकथाम नियंत्रण, ये भी आप पूरा लिख दीजिएगा डिटेल में, ठीक है। इसके बाद है आपका फोर्थ यूनिट मानव अधिकार को विस्तार से समझाइए। तो क्या क्या मानव अधिकार हैं, मानव अधिकार क्या है इसके बारे में पहले बताना है। फिर उसके बाद देखिए जीवन का अधिकार, ये पहला मानव अधिकार है। उचित परीक्षण का अधिकार, सोच विवेक और धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, दासता से स्वतंत्रता, शिक्षा का अधिकार, और उसी के साथ साथ और अधिकार भी है। यहाँ पे देखिए मानव अधिकार में स्वतंत्रता, व्यक्तिगत सुरक्षा, भाषण की स्वतंत्रता, सक्षम न्यायाधिकरण, भेदभाव से स्वतंत्रता, राष्ट्रीयता का अधिकार, आंदोलन की स्वतंत्रता, संपत्ति का आधार अधिकार, सूचना का अधिकार आदि इसमें सम्मिलित है। फिर यूनिट फाइव है भारत के संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्य। यहाँ पे मुझे ग्यारह मिले हैं और चेक कर लीजिएगा, यहाँ पे मुझे ग्यारह कर्तव्य मिले हैं जिनको मैंने यहाँ पे देखिए इसको पूरा बता दिया है। तो इसको नोट कर लीजिएगा और इसे जितना हो सके शेयर कीजिएगा। और ये इन्वायरमेंटल हर Subject के स्टूडेंट के लिए ये काम आएगा, तो जितना हो सके इसे सभी को शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिएगा और बहुत ही जल्दी बाकी के वीडियोस भी अपलोड होंगे, उन पर काम चल रहा है। तो मैं मिलता हूँ एक नए टॉपिक के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।